हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे discussion groups क्या होते हैं। Discussion groups को हम discussion board, discussion forum, message board या ऑनलाइन फोरम भी कहते हैं। लेकिन ये होते क्या हैं? तो discussion group एक ग्रुप ऑफ डिस्कशंस होता है जहाँ पे कोई भी टॉपिक डाल दिया जाता है और उसके ऊपर आप अपने कमेंट्स, आइडिया, सजेशंस सजेस्ट कर सकते हैं। जैसे हम आजकल करंट सिचुएशन लें तो कोरोना वायरस फैला हुआ है, तो उसके लिए एक discussion group बन सकता है कि स्टूडेंट्स को किस तरीके से आप एजुकेट कर सकते हैं। तो ये एक ओपन discussion group हो जाएगा जिसमें हर व्यक्ति अपने आइडियाज़ इसमें डाल सकता है और जो आइडियाज़ आए हैं, मैसेजेस आए हैं, उनको आप रिप्लाई कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं। यानी कि एक ओपन बुलेटिन बोर्ड जैसा है जिसके ऊपर आप अपने आइडियाज़ प्रेजेंट कर सकते हैं। तो डिस्कशन करने के लिए जो ग्रुप्स बनाए जाते हैं ऑनलाइन, उन्हें हम discussion groups कहते हैं। तो डेफिनेशन अगर हम देखें तो discussion group is a general term for any online bulletin board where you can leave and expect to see responses to messages you have left, or you can just read the board. यानी आप कमेंट लिख सकते हैं, मैसेज लिख सकते हैं, उनका रिस्पॉन्स देख सकते हैं, या फिर सिर्फ आप उसको स्टडी भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट discussion group जो था वो था बुलेटिन बोर्ड सिस्टम्स पे, और इंटरनेट पे यूज़नेट ने थाउजेंड्स ऑफ discussion groups हमें प्रोवाइड करवाए हैं। इंटरनेट पे डिस्कशन बोर्ड्स को यूज़ करने के लिए स्पेशल सॉफ्टवेयर भी होते हैं और कई वेबसाइट्स हैं जो discussion groups ऑफर करती हैं। इसका यूज़ क्या है? तो जैसे हमने कहा कि इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करने के लिए, ओपिनियंस को व्यू करने के लिए, शेयर करने के लिए आप discussion group use करते हैं। पॉपुलर discussion groups हैं Google groups, Facebook groups, WhatsApp groups और यूज़नेट ग्रुप्स। इसमें आप व्हाट्सएप ग्रुप्स के बारे में अच्छे तरीके से जानते हैं, तो जैसी वर्किंग व्हाट्सएप ग्रुप की होती है सेम वैसे ही फंक्शनैलिटी discussion group में आप डाल सकते हैं। यानी जो एडमिन होता है वो कोई भी मैसेज डालता है, ओपिनियन डालता है, टॉपिक डालता है और उसके ऊपर आप अपने व्यूज़ प्रेजेंट करते हैं। इसी का हम हिंदी में ओवरव्यू ले लेते हैं। तो हिंदी में इसे हम कहते हैं चर्चा समूह। एक चर्चा समूह व्यक्तियों का एक समूह है जो आमतौर पर एक समान रुचि साझा करते हैं, जो विचारों पर चर्चा करने, समस्याओं को हल करने या टिप्पणी करने के लिए औपचारिक या अनौपचारिक रूप से इकट्ठा होते हैं। औपचारिक तब होता है अगर जैसे हम स्टूडेंट्स का एक ग्रुप बना लेते हैं तो वो औपचारिक है, और अनौपचारिक है जिसमें कोई भी ओपनली आकर अपने आइडियाज़ प्रेजेंट कर सकता है, अपने कमेंट्स दे सकता है, तो वो अनौपचारिक ग्रुप हो जाता है। अब हिस्ट्री अगर हम देखें इसकी, तो चर्चा समूह यूज़नेट से विकसित किया गया था 80 के दशक में। चर्चा समूह का रूप यूज़नेट की अवधारणा पर उत्पन्न हुआ, जिसमें ईमेल और वेब मंचों के माध्यम से संचार के तरीकों पर जोर दिया गया। इसमें आप ऑनलाइन मेथड्स का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। वैसे तो डिस्कशन हम हमेशा ग्रुप डिस्कशन करते हुए आए हैं, घरों पर बैठकर आप डिस्कशन करते हैं, लेकिन यहाँ पर आप ईमेल और वेब मंचों का प्रयोग करते हैं। आजकल धीरे धीरे डब्ल्यू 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 अन्य वेब सर्वर स्थापित करके इंटरनेट पर discussion group के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान कर रहा है। अगर एग्जांपल्स पूछें कि कौन-कौन से discussion groups अवेलेबल होते हैं, तो इनमें से कुछ हैं Google groups, Facebook groups, WhatsApp groups और यूज़नेट ग्रुप्स। अब इनका एडवांटेज क्या होता है?
Discussion groups का फ़ायदा होता है कि अलग अलग उपयोगकर्ता अपनी अपनी भाषा में इसकी व्याख्या कर सकते हैं। यह समूह के सदस्यों को उन परियोजनाओं पर काम करने की सुविधा प्रदान करता है जिन्हें सामान्य फाइलों की तुलना में काफ़ी अधिक भंडारण की आवश्यकता होती है। यानी कि अगर कोई फ़ाइल है जिसका बहुत ज़्यादा डेटाबेस है, बड़ा डेटाबेस है, हर कोई उसको एक्सेस नहीं कर सकता, तो ग्रुप वाले व्यक्ति मिलकर उसको एक्सेस कर सकते हैं। सामाजिक, राजनीतिक या अन्य किसी सामाजिक मुद्दे या मुद्दों के साथ सह संबंध रखने वाली सामग्री पोस्ट करने के लिए अधिक अवसर प्रदान करता है। कम लागत है क्योंकि इसमें आपको सिर्फ एक इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है। अगर आप इंटरनेट पे कनेक्टेड हो तो आप इन डिस्कशन ग्रुप्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। और एक लास्ट फ़ायदा जो इसका बहुत बेनिफिट है, बेनिफिशियल है, वो है इसकी जानकारी संग्रहित की जाती है। यानी जो भी कमेंट्स आप डालते हो, ओपिनियंस आप डालते हो, वो एक डेटाबेस में इकट्ठा हो जाता है और सारे व्यूज़ की हेल्प लेकर हम सर्वे कर सकते हैं, उनके ऊपर रिजल्ट निकाल सकते हैं, उनको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अभी रिसेंटली दो हफ्ते के लिए लॉकडाउन बढ़ाया गया है, तो इसके लिए एक डिस्कशन ग्रुप स्थापित किया गया था जिसमें सभी पॉलिटिशियंस और मेन मेंबर्स हैं, कुछ आम जनता के प्रतिनिधि हैं, उनको डिस्कशन ग्रुप में शामिल किया गया और उनके विचार लिए गए और उन विचारों के आधार पर, उन डिस्कशंस के आधार पर ये फैसला लिया गया कि दो हफ्ते के लिए लॉकडाउन बढ़ा दिया जाए। तो ये जो जानकारी है कि किस व्यक्ति ने क्या कमेंट दिया, किसने क्या अपना सुझाव दिया, किस सुझाव का असर दिखाया गया, ये सारी जानकारी हम इसमें संग्रहित भी कर सकते हैं। ऑटोमेटिकली जो भी डेटा आप डालते हो वो संग्रहित होता रहता है।